आज हम लोग बात करेंगे dahi ke sath किन किन पांच चीज़ों को नहीं खाना है। दोस्तों, दही एक तरफ जहां हमारे पाचन तंत्र को मजबूत करता है, पाचन तंत्र से जुड़ी कई समस्या, acidity, gas को दूर करता है, खासकर कब्ज की बीमारी, जिससे सुबह को पेट साफ ना होने की समस्या बहुत ज़्यादा होती है। एक तरफ दही हमारे पाचन तंत्र को मजबूत करता है तो दूसरी तरफ दही हमारे पाचन तंत्र को नुकसान भी पहुंचा सकता है। अगर आप dahi ke sath इस पांच चीज़ को खाएंगे तो आपके पाचन तंत्र में काफ़ी दबाव पड़ता है और पाचन तंत्र कमज़ोर होता है। तो कौन सा वो पांच चीज़ है? सबसे पहला चीज़ है प्याज। दोस्तों, अक्सर गर्मी के मौसम में लोग प्याज के साथ दही खाते हैं, लेकिन आप जानकर हैरान होंगे दोनों का तासीर अलग-अलग होता है। प्याज गर्म तासीर का होता है तो दही ठंडी तासीर का होता है, और दो अलग-अलग तासीर के चीज़ को अगर आप खाते हैं तो आपको पचाने में काफ़ी दिक्कत होता है, acidity, gas पैदा होती है, यहाँ तक कि पेट में दर्द की शिकायत भी होती है। इसीलिए आप प्याज और दही एक साथ ना खाएं। दूसरा चीज़ है मछली। दोस्तों, मछली के साथ भी आपको दही नहीं खाना है। अगर आप मछली और दही एक साथ खाते हैं तो acidity, gas, इन सब बीमारी के साथ-साथ आपको स्किन में एलर्जी भी हो सकती है। तीसरा चीज़ है आम। दोस्तों, ऐसे तो आम गर्मी का मौसम का फल है, लेकिन आजकल साल भर मिलता है। आम खाने में बेहद ही स्वादिष्ट और मीठा होता है। कभी-कभी लोग आम के साथ दही खा लेते हैं, लेकिन ये दोनों का तासीर भी अलग होता है। आम गर्म फल है और दही ठंडा तासीर का होता है। दोनों चीज़ को अगर आप एक साथ खा लेते हैं तो खाना पचाने में पाचन तंत्र को काफ़ी शिद्दत करना पड़ता है। इसीलिए पाचन तंत्र से जुड़ी समस्या, acidity, gas बनती है, पेट में दर्द हो सकता है और उल्टी हो सकती है। चौथा चीज़ है दूध। दोस्तों, हम सब जानते हैं दही दूध से ही बनती है, लेकिन आपको दूध और दही एक साथ नहीं खाना है। अगर आप दूध और दही एक साथ खा लेते हैं तो पाचन तंत्र को नुकसान तो पहुंचता ही है, साथ ही उल्टी होने लगती है और पेट में दर्द होता है। इसके अलावा और भी कई समस्या हो सकती है, इसीलिए आप दूध के साथ दही बिल्कुल ना खाएं। पांचवा चीज़ है उड़द दाल। शायद आपने सुना होगा इस दाल के बारे में, लेकिन इस दाल के साथ आपको दही नहीं खाना है। अगर आप दही और उड़द दाल एक साथ खा लेते हैं तो सबसे पहला जो लक्षण है वो है लूज मोशन का। दोनों एक साथ खाने से लूज मोशन हो जाती है। लूज मोशन के अलावा पेट में दर्द की शिकायत भी होती है, पाचन तंत्र को काफ़ी नुकसान पड़ता है और पाचन तंत्र को इस चीज़ को पचाने में काफ़ी शिद्दत करना पड़ता है। तो दोस्तों, इन पांच चीज़ के अलावा आप दही को आराम से खा सकते हैं, क्योंकि दही हमारे सिर्फ पाचन तंत्र को मजबूत नहीं करता बल्कि हमारे हड्डी को भी मजबूत करता है और हमारे इम्यूनिटी पावर यानी रोग प्रतिरोध क्षमता को बढ़ा देता है और हार्ट को भी लंबे समय तक स्वस्थ रखता है। तो इतना सारा दही का फ़ायदा है, इसीलिए आप रोज़ाना दही खाएं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इस पांच चीज़ के साथ बिल्कुल ना खाएं। तो दोस्तों, उम्मीद है वीडियो पसंद आया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। धन्यवाद।